जैसे कि आप जानते हैं फिर आज मैं अब्जेक्टिव लेकर आया हूँ अब्जेक्टिव कुश्टन सुट्व के लिए विहार बोर्ड के स्टुडेंट्स के लिए जिसका नाम है ओध टू ऑटम ध्यान देंगे बहुत इंपोटेंट है और विदार्थियों को यह पता है कि कि बाहर जाना नहीं है इस लोगडाउन में बैठ कर इसका फूरा पूरा फायदा उठाना है और मैं चाहता हूँ कि मेरे यह प्रैक्टिस जारी रहेगी मेरा यह कारियर जारी रहेगा और विदार्थी लोग भी अपना काम में जारी रखेंगे तो चलिए हम देखते हैं ज इंग्लाइन के लंदन में हुआ था और उन्हें इंग्लिस पोएम में उन्हें रोमेंटिक प्वेट भी का जाता है और तो चलिए हम आगे देखते हैं यह और टू आटम में पहला कुश्चन है नहीं देंगे ओर टू आटम इस रिटेन बाई ओर टू आटम का मतलब होता ह जोन किट्स के द्वारा लिखा गया है चलिए दूसरा कुश्चन दिखते हैं और फिर से देंगे ओर टू आटम जोन किट्स के द्वारा लिखा गया है दूसरा कुश्चन दिखते हैं दूसरा ओर टू आटम इस ए ड्रामा स्टोरी पोएट्री एसी तो ओर टू आटम एक poetry यानि poem या poetry तो इसमें option poetry है तो poetry मारेंगे poetry है यहाद दीजे तिसरा question है तिसरा question हम देख रहे है ode to autumn is an बहुत important है बहुत important question ode to autumn is an epic winter ode none of these तो गीत ode का मतलब होता है गीत यहाँ ओड ही होगा ओड ऐसे आपका चिप्टर का भी नाम है ओड टू-अटम एक इपिक मने काबे होता है वेंटर वेंटर मनें तो जानते हैं ठंडी ज़रह होता है तो यहाँ जाएगा ओड टू-अटम ध्यान देंगे ओड टू-अटम इज एन ओड चले आगे चलते चोथा question में, kids was dot dot poet, बहुत important, इंग्लिस romantic poet का आता है, अभी हम चर्चा किये थे, kids कैसा poet है, यह कैसा poet थे, a romantic poet, war poet, modern poet, none of these, तो romantic, ध्यान देंगे, यहां हो जाएगा romantic poet, kids कैसा poet से, romantic, अगला देखिये, Ode to autumn is a poem of dot dot, ध्यान देंगे, Ode to autumn is a poem of dot dot, Ode to autumn कैसा कविता है, love, war, nature, struggle, तो Ode to autumn में, प्राकृति के बारे में, चर्चा की गए, या पत जर, फिर, पूंधे, फूल के बारे में, चर्चा की गए, यह निचर होता, तो यह निचर, निचर होगा, Ode to autumn is a nature, ध्यान देंगे, O to autumn is a nature poem, कैसा, निचर, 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 बहुत इंपोटे न है, यहाँ देखिए, new leaves and fruits grow on trees, ध्यान देंगे, क्या लिखा हुआ है, new leaves and fruits grow on trees in, मने, पेर पर, पेर पर, नय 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 पते और फल आ जाते हैं, किसमे, ध्यान देंगे, किसम वसम की बात हो रही है, तो ध्यान देंगे, autumn की, autumn की अभी बात हो रही है, autumn, जो भी बात हो रही है, autumn की बात हो रही है, autumn हो जाएगा, चलिए आगे दखते हैं, dot dot twitter in the sky, आकास में चाहते हैं, क्या, eagles, flowers, swallows, और यहाँ है, kites, तो जानते हैं, eagles मने क्या होता है, c हो जाएगा, यहाँ, ध्यान देंगे, swallows, क्या जाएगा, swallows, dot dot twitter in the sky, तो swallows twitter in the sky, अगला question है, autumn is the close friend of the matching, dot dot, बहुत important, autumn में, सुरी के गर्मी के साथ, सुरी के रोशनी, सुरी के गर्मी के साथ, फल पकती है, तो autumn को सुरी के साथ, बड़ी घर, मनें, गहरी दोस्ती की बा autumn is the close friend of the matching, परिवाक कुछ इसको बलते हैं, तो autumn किसका close friend है, तो sun का, जान देंगे, यहाँ, sun का, sun का, जान देंगे, autumn starts after the departure of, autumn, यानि, autumn जो पदर रितू होते हैं, मौसम होते हैं, वह किसके समापती के बाद सुरू होता है, तो summer के, summer के समापती के बाद, यानि कि B यहाँ देखिए, summer लिखा हुआ है, B, summer, summer के समापती के समापती के समापती है, autumn starts after the departure of summer, अगला question है, जान किट्स वाज बर्ण इन, ध्यान देंगे, जान किट्स वाज बर्ण इन, जान किट्स का जन्म कब हुआ था, तो सत्रासो पंचानमी इस्वी में, बहुत इमोटेन, जान कि किट्स की मिर्तू कब हुई थी, तो जान किट्स की मिर्तू 1821, मातर 26 वर्ण, मातर 26 वर्ण तक जीये थे, लेकिन इन ही 26 वर्स में उन्होंने, बहुत सारा नाम कमा लिआ, इस छेतर में, और महान कभी romantic poet, महान romantic poet कहा जाते हैं, कहा जाते हैं, कहे जाते हैं, और इक बार, और इसे एक और question और होता है जो मैं बताना चाहूँगा autumn is a season of mellow एक question आया था autumn is a season of mellow तो यहाँ ध्यान देंगे यहाँ fruitfulness होता है fruitfulness होता है जो हम जब कभी हम books पढ़ाएंगे इसकी चचा करेंगे तो हो जाएगे एक question और आता है and gathering swallows twitter in the sky is taken flow and gathering swallows twitter in the sky is तो यहाँ यह जो वाक्य है and gathering swallows twitter in the sky हम अभी बात कर रहा है तो यह ode to autumn से ही लिया गया है ode to autumn से ही लिया गया है तो मैं फिर से एक बार आपको बताना चाहता हूँ याद दिलाना चाहता हूँ कि इस golden opportunity को आप लोग miss नहीं करेंगे और मेरा जो हम मेहनत कर रहे हैं मैं सुचता हूँ कि हमारी मेहनत एक दिन रंग लाए और इसमें हम सब का सहयोग जरूरी है और इसके साथ साथ आपके भरफूर तयारी भूगे हो जाए तो इस बात को भूलिये गरहीं और नियमित रूप से इसे देखिए कि lockdown में भी साथ हमारी यह कोशिस है कि आपकी तो उस समय का परतिक्छा करें गया धन्यवाद